नमस्कार, मैं आनंद राज त्रिपाठी और ANAND BHAAV फैमिली में बहुत बहुत स्वागत है। आज 14 जून 2021 को बाजार में सुबह से ही गिरावट देखने को मिली और कारण था adani group. तो ये हंगामा क्यों था बरपा adani group के स्टॉक्स में? वैसे तो यूट्यूब में हर जगह बताया जा रहा है कि adani group में क्या हुआ, मार्केट क्यों गिरा, लेकिन थोड़ी सी जानकारी मैं भी फौरी तौर पे दे दूं। ट्विटर पर ट्वीट किया जाता है Sucheta Dalal द्वारा, adani group में कुछ गड़बड़ी है। तो भाई गड़बड़ी तो ऐसी कुछ नहीं है, या थी भी तो ये तो जुलाई से शुरू हो गई थी। जुलाई 2020 से adani group के सारे शेयर घोड़े की तरह दौड़ रहे थे, नौ नौ सौ परसेंट, एक एक हजार परसेंट भाग रहे थे, प्रॉफिट दे रहे थे और सब लोग अंधे की तरह पीछा कर रहे थे। जैसे भेड़ें नहीं चलती हैं, एक भेड़ के पीछे सारी भेड़ें भागती हैं, वैसे भाग रहे थे रिटेल इन्वेस्टर। अरे भैया दो सौ रुपये का लिया था आठ सौ रुपये हो गया, आठ सौ रुपये का लिया था तेरह सौ रुपये हो गया, तेरह सौ रुपये का लिया था चौदह सौ, पंद्रह सौ, सत्रह सौ रुपये हो गया। भाई फ्राइडे के पहले लास्ट वीक में ट्यूसडे वेडनेसडे को वो अदानी इंटरप्राइज के शेयर सत्रह सौ रुपये और अदानी टोटल गैस के शेयर सत्रह सौ रुपये के बिक रहे थे। तो चीज़ें क्या निकल के आई पीछे से कि तीन एफपीआई हैं, फॉरेन के इन्वेस्टर हैं, उनकी मेजर होल्डिंग adani group में है, ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट adani group में हो रखा है, सात से आठ परसेंट स्टेक है इन कंपनीज में उन एफपीआई की। अच्छा, उन एफपीआई में दिक्कत क्या है, उनको केवाईसी के लिए नोटिस दे रखा गया था, उनकी केवाईसी में कुछ गड़बड़ी थी और दो हज़ार उन्नीस से दे रखा गया था, दो हज़ार बीस तक का टाइम भी था। कहा यहाँ तक जा रहा है कि वो सब मॉरिशस में एक ही एड्रेस पे रजिस्टर्ड हैं। तो एनएसडीएल की साइट पर देख सकते हैं कि उन्होंने उनके अकाउंट फ्रीज कर दिए थे। फिर एक घटनाक्रम हुआ कि बताया गया कि नहीं वो अब फ्रीज नहीं है, छोड़ दिया गया, मतलब ये सब घालमेल चल रहा है। और उधर adani group की तरफ से आज बाजार बंद होने के पहले एक स्टेटमेंट आता है, सफाई दी जाती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, फॉरेन पोर्टफोलियो का कोई भी अकाउंट फ्रीज नहीं है, सारे इन्वेस्टर ओके हैं, सब कुछ बढ़िया है, ये सब झूठी खबर फैलाई गई है। और एनएसडीएल भी लगता है लीपापोती में लगा है, शायद कल तक सब क्लियर हो जाएगा, कोई भी आपको मिलेगी नहीं बात कि कोई अकाउंट फ्रीज है। देखिए ओवरऑल चाचा जी विधायक हैं ना, लेकिन अब चाचा जो थे वो एक ही भतीजे पे ज़्यादा ध्यान दे रहे थे, दूसरे भतीजे पर उतना ध्यान नहीं दिया। देखिए बम्बई में पिक्चरों में आप देखते थे कि विलन के सब अड्डे बटे रहते थे, कोई दूसरे के एरिया में नहीं जाता था, सबके एरिया अलग होते थे। और जब कोई दूसरा दूसरे के फटे में टांग अड़ाता था, एरिया में जाता था, तो, तो मार पीट कर सबक सिखा दिया जाता था। ऐसा ही कुछ अदानी के साथ हुआ है। देखिए धुआं उठा है तो आग तो जरूर लगी होगी। जब तक अदानी के शेयर बाइज्जत भाग रहे थे, अपने व्यापार में लगे हुए थे, दूसरे के क्षेत्र में एंटर नहीं कर रहे थे, तब तक सही था। अभी कुछ दिन पहले कुछ घोषणाएं हुई और दूसरे क्षेत्र में भी व्यापार बढ़ाने की बात हुई तो किसी ने पतीला लगा दिया है, किसी ने पर्चा फाड़ दिया है इनके नाम का। कोई ना कोई सीक्रेट खबर न्यूज़ धीरे से पहुंचा दी गई है और सारी चीज़ आप देख रहे हैं सामने आ गई, किसी तीसरे के कंधे पे रख के बंदूक चला दी गई है। और सोशल मीडिया आप जानते ही हैं कितना स्ट्रांग है, रही सही कसर उसने पूरी कर दी है। बाकी जो हुआ वो आपके सामने ही है, दिख रहा है आपको। ये तो एक बात हो गई। अब इसका असर बाजार पे क्या पड़ा, तो जो लोग बड़ा खुश होके फ्राइडे के बाजार को बंद होता हुआ देख कर गए थे, क्योंकि तेज बंद हुआ था फ्राइडे को बाजार, और तभी रात में ये ट्वीट आया है फ्राइडे सैटरडे के बीच में, तो उसके बाद एक दिन गुजारना मुश्किल हो गया जिनकी पोजीशन अदानी पोर्ट या adani group के शेयरों में बनी हुई थी। और जब आज मार्केट शेयर बाजार सुबह गिर के खुला है तो पहले लॉन्ग करने वालों की ली गई और फिर शॉर्ट बनाने वालों की ली गई, दोनों की क्लास ली गई और जम कर कटाई हुई है। शॉर्ट और लॉन्ग चूहे बिल्ली का खेल है, जिनका कलेजा चूहे का होता है, यानी जो बाई सेल करते हैं, अपनी बार बार पोजीशन बदलते हैं इधर उधर, बराबर चूहे की तरह भागते रहते हैं। और जो इस मार्केट में ऑपरेटर है वो है बिल्ली, जो मौके की ताक में रहती है, उसे हर हालत में चूहा खाना है, चाहे वो बाई की पोजीशन बनाए चाहे सेल की पोजीशन बनाए। शॉर्टर के कपड़े तो उतारे ही जाएंगे और लॉन्ग वाले भी हवा में उछाले ही जाएंगे, चूहे को तो खाया ही जाएगा। और आज हुआ भी यही। देखिए, तीन तरह के लोग होते हैं। पहले तो एकदम नए नवेले इन्वेस्टर, जो आजकल जिन्हें मैं रण बाकुरे कहता हूँ, जो मार्केट में बस आए हैं, कुछ भी खरीदना कुछ भी बेचना है, प्रॉफिट हो जाए या लॉस हो जाए, कुछ कर रहे हैं। दूसरे थोड़े समझदार होते हैं, जिन्हें थोड़ा सा फंडामेंटल का भी ज्ञान होता है, चार्ट भी देख लेते हैं और टेक्निकल की भी जानकारी होती है। ये अलग बात है कि चार्ट हमेशा पास नहीं होते, कभी-कभी फेल हो जाते हैं। जैसे उस दिन बैंक निफ्टी फ्राइडे को बढ़िया तेजी दिखाकर बंद हुआ, और जब आज मंडे को गैप डाउन खुला है तो बिल्ली ने मारा है पंजा और चूहा हो गया है गंजा, यानी कि मर गया। तुरंत ही मर गए सारे लॉन्ग वाले जो तेजी में गए थे फ्राइडे को बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी ने 35,100 के ऊपर का लेवल देखा था फ्राइडे को और 35,000 के ऊपर बंद हुई थी, तो सब लोग सोच रहे थे कि मंडे को और तेजी होगी, लेकिन आज किया ऑपरेटर ने दूसरा काम। सुबह सुबह जब मार्केट गिरा है adani group की इवेंट पे, तो चौंतीस हजार तीन सौ चौहत्तर three four three seven four का लो बना दिया ऑपरेटर ने, वहां तक खींच के ले गया नीचे, और उससे उसको सुकून नहीं हुआ ऑपरेटर को। जैसे वो नेवला सांप को रगड़ के जमीन में देखता है बार बार और फिर सूंघता है कि मरा सांप की नहीं मरा। वही काम आज ऑपरेटर ने छोटे रिटेल इन्वेस्टर के साथ किया है और फिर खींच कर ले गया ऑपरेटर ऊपर और चौंतीस हज़ार नौ सौ पंचानवे का हाई बनाया और बंद किया है थ्री फोर नाइन फाइव ज़ीरो पर बैंक निफ्टी को। तो ये तो हाल है। तो चार्ट तो भरोसे लायक होता ही नहीं कभी-कभी, इवेंट कुछ और ही होती है, आज वही हुआ। तो दो तरह के लोग बता दिए। तीसरे लोग होते हैं जो मार्केट की ब्रेथ को पकड़ते हैं, यानी कि जिनको बाजार की नब्ज पहचानना आता है, इसे मैं कहता हूं तीसरी आंख। और जिनके पास मार्केट में इस तरह की दिव्य दृष्टि होती है वही मार्केट में आखिरी में जीतते भी हैं। और शेयर मार्केट में ये ताकत अनुभव से ही आ सकती है, लर्निंग करनी पड़ेगी। तो ऐसे लोग बियॉन्ड देखते हैं, मार्केट में पर्दे के पीछे की चीज़ों को भी देख लेते हैं, उसका एहसास हो जाता है। जहां पर ना तो फंडामेंटल काम कर रहा होता है और ना टेक्निकल साथ दे रहे होते हैं, उनको एहसास हो जाता है कि मामला कुछ और है और अपनी सिक्स्थ सेंस जिसे बोलते हैं या अपनी एक इंस्टिंक्ट से काम करते हैं वो। जैसा कि अदानी पोर्ट में हुआ था, पहले सब लोग इसको कह रहे थे नौ सौ रुपये के बस ऊपर जा रहा है, सारे टेक्निकल एनालिस्ट कह रहे थे कि नौ सौ रुपये के ऊपर अदानी पोर्ट जा रहा है, जबकि फ्राइडे के पहले ही इसने गिरावट दर्ज करनी शुरू की थी और फ्राइडे को इसने एट थ्री नाइन की क्लोजिंग दी। आज जब मार्केट गिरा है तो जो अदानी पोर्ट पर लॉन्ग थे सात सौ रुपये से जब नीचे गया प्राइस तो मार्जिन कॉल हुई है और उनके सौदे कट गए। इसके बाद अदानी पोर्ट में तेजी आई थोड़ी सी, तो लोग फिर से इसको खरीदना शुरू कर दिए, तो वहां पे भी पकड़ लिया ऑपरेटर ने। सात सौ दस बारह में खरीद के जैसे ही एक बार सात सौ छत्तीस गया तो फिर वहां से वापस सात सौ अट्ठाईस आया, फिर सात सौ चौदह आया, फिर लोगों ने अपनी पोजीशन हटाई, फिर इसने सात सौ पैंतीस से सात सौ छप्पन की दौड़ लगाई। तो इस तरीके से ये बराबर ऊपर नीचे करता रहा। ये होता है चूहे बिल्ली का खेल, मतलब जैसे ही लॉन्ग वालों ने पोजीशन काट के फिर से ऊपर बनाने की कोशिश की कि अब तो चलने लगा, वैसे ही फिर शॉर्ट करवा दिया, और जैसे ही शॉर्ट पोजीशन कट काटी रिटेल इन्वेस्टर ने, वैसे ही लॉन्ग कर दिया और आखिर में जाके सेवन सिक्सटी के ऊपर क्लोजिंग दे दी। अदानी पावर में भी यही हुआ था। जब सर्किट फिल्टर चेंज हुआ था तो अदानी पावर उस समय सौ रुपए के करीब था, तो पहले सर्किट जब बीस परसेंट लगा है तो ये एक सौ छब्बीस रुपये पहुंच गया, दूसरे बीस परसेंट सर्किट में वन फोर्टी नाइन पहुंच गया अदानी पावर, और तीसरे सर्किट फिल्टर को चेंज किया गया दस परसेंट का किया गया, तो ये वन सिक्सटी सिक्स की उस दिन इसने सर्किट लगाया। वो अलग बात है कि उसी दिन सर्किट खुल गया था और वन फोर्टी एट, वन फिफ्टी एट के बीच में ट्रेड करने लगा था, 158 के आसपास बंद भी दिया था। लेकिन अभी जो एक 10% का सर्किट और इसमें लो लगा कल, तो कल ये 148 के पास पहुंच गया और आज सर्किट फिल्टर फिर 5% कर दिया गया है। तो 5% का सर्किट बहुत मुफीद होता है ऑपरेटर के लिए, क्योंकि उसमें ऑपरेटर बड़े आराम से मैनिपुलेट कर सकता है, शेयर को ऊपर नीचे घुमा सकता है, क्योंकि 20% शेयर ऊपर ले जाने के लिए या नीचे ले जाने के लिए बहुत पैसे की ज़रूरत पड़ती है और 5% में कैसे भी घुमाया जा सकता है, बहुत कम कैपिटल से काम चल जाता है। जहां तक मेरी बात है तो मैं तो गिरगिट हूं, शेयर बाजार में जो गिरगिट है वही सफल होगा और मैं तो गिरगिट की तरह कभी भी बदल जाता हूं। मैंने तो अदानी पोर्ट जब आज सात सौ रुपये के नीचे गया तो भी मैंने काम किया और 780 में जब ऊपर गया तो बेच भी दिया तुरंत। मैंने कहा आज की पोजीशन आज ही खाली कर दो, पता नहीं 15 तारीख को क्या होगा मंगलवार को। अब जहां तक मेरी बात है तो मैं तो शेयर में बिल्कुल काम करूंगा, adani group के सारे शेयर्स में काम करूंगा। ऑपरेटर जिस जिस तरह से काम करवा रहा है वैसे वैसे काम करूंगा, उसी को फॉलो करता चलूंगा। मुझे तो स्विंग ट्रेड करना अच्छा लगता, मैं करूंगा, लेकिन इसमें बहुत रिस्क है और आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह लेकर पूछ कर ही काम करिएगा। मैं सिर्फ अपनी पर्सनल राय दे रहा हूं, अपनी पर्सनल ओपिनियन बता रहा हूं, आपको शेयर कर रहा हूं कि मैं किस तरह से करूंगा। लेकिन है यहाँ पे बड़ी गड़बड़ी, अगर समझदारी से काम नहीं करेंगे तो फंस जरूर जाएंगे। और जब शेयर बेतहाशा भाग रहा है, 1000% का रिटर्न दे रहा है, तो भैया एक बार उसका फाइनेंशियल भी चेक कर लो कि बस वो भाग रहा है आगे आगे, हम उसके पीछे पीछे भाग रहे हैं, चेज कर रहे हैं। साथ में ये भी देख लो कि वो व्यापार कितने रुपए का कर रहा है और बुक वैल्यू से कितना ऊपर हाई वैल्यू पर ट्रेड कर रहा है। उसका पी रेशियो जैसे आपने देखा आठ आठ नौ सौ के पी पे चल रहे थे अदानी इंटरप्राइज, अदानी ग्रीन। तो इनको देख लिया करिए भाई, उस हिसाब से काम करा करिए। आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करके मुझे इनकरेज करिए। अपने इष्ट मित्रों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करिए, सबके बहुत काम आएगा। और हाँ, अगर ANAND BHAAV चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और ऑल का ऑप्शन चूज़ कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे समय पर। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।